असलाम अलेकूम अब्बा कैसे हैं आप क्या हुआ फैचाना नहीं मैं आपकी बेटी आले आ कुछ याद आया कुछ साल पहले तक आप अपने जायस वीवी बच्चों से फुर्सत ले हम मा बेटी के गरीब खाने चक्र लगाने आ जाया करते थे मेरे लिए गुबारे खरीदने की फुर्सत नहीं थी शायद आपको इसले दो-च्छा रुपए पकड़ा कर अपने बाप होने का फर्स आप साथ आफ्रीन पूरा कर देते थे क्या याद है आपको कैसे अक्सर आप अम्मी को कहा करते थे कि इसका नाम आफ्रीन गलत रख दिया है तुमने इसका नाम तो आल्या होना चाहिए था मगरूरत देखे इस चुटंकी की है और जब मैं फटर-फटर अंग्रेजी में पडोशियों से बात कर रही होती थी तो कैसे आप अपने मस्खरे अंदाज में मुझे चिड़ाते हुए कहते थे कि I walk in English, I talk in English, I laugh in English because English is a very funny language और मैं हर बार उतनी जोर से हस्ती थी पता है अबा क्यूं क्यूंकि आप हीरो थे मेरे क्या याद है आपको कैसे तलाक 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 बोल हलके से आप इस बेबुनियादी रिष्टे से निकल गए थे और अम्मी ने भी नहीं शादी कर ली थी नए अबा बड़े अच्छे थ अम्मी को भी बहुत खुश रखते थे पर मैं दिल ये दिल आपको रोज याद करती थी अबा पता है क्यूं क्यूंकि आप हीरो थे मेरे यकीन था मुझे कि ख्वाब में भी याद करूंगी ना तो फट से आ जाएंगे आप मेरे पास पर हुआ कुछ यूं कि बुढ़ाप के साथ अकेला छोड़ लखना हूँ किसी काम से चली गई थी और मैं सो रही थी अपने कमरे में मच्छर दानी के अंदर आपको तो पता है ना मच्छर बरदाश्ट नहीं होते मुझे पर क्या याद है आपको कैसे मुझे घर में अकेला पाकर वो हलके से मच्छर दानी उठ अगर मेरे बिस्तर में गुच गया था मैं सो रही थी अब्बा सच में अजाने से कुछ मैसूस हुआ मुझे मेरी परदा दूसरा हाथ मेरे बालों में वो अपने भद्दय होटों से मेरे जिसम पर कुछ कर रहा था मानों सूंग रहा था अपने नए शिकार को ुसकी लंबी उंगलियां उन जोंक की तरह थी जो हट जाने के बाद भी अपने निशान छोड़ जाती है ओले मिला बच्छा एक दफ़ा मुझे लगा आप हैं खुआप से निकल कर मेरे पास पर क्या याद है आपको मेरी आग खुल गए थी और वो आप नहीं थे नह वाले अबबा थे वो आहिस्ता आहिस्ता मेरी शलवार सरकार रहे थे और जो गहराईयां तब तफसील से गहरी हुई भी नहीं थी उन गहराईयों में अपनी जोंक वाली उंगलियों से रास्ता बना रहे थे क्या याद है आपको मुझे हो अशाद शुका था और मैं उन्हें धक्का दे रही थी नहीं क्या कर रहे आप नहीं प्लीज मैं अम्मी को बता दूँगी एक मिनिट एक मिनिट मैं अम्मी को बता दूँगी ऐसा क्यों का था मैंने में दिल तो चीख चीख कर सर्फ आपको प सब्सक्राइं। क्या उस तब देलियत की आवाज आई थी आपको कैसे एक ही रात में अम्मी को अम्मा बना दिया था मैंने क्योंकि अब्बा का काम भियाबू नहीं करना था फाट लात मार कर भागी थी मैं और दूसरे कमरे में खुद को बंद कर लिया था मैंने और शहद आज तक उसी कमरे में बंद हूँ मैं कुछ पैदा हुआ था उस दिन क्या एसास हुआ था आपको नफरत ने हलके से दस्तक दी थी उस दिन एक दिल तूटा था उस दिन चबनक पड़ी थी आपको एक ग्यारा साल की लड़की तबाह हुई थी उस दिन क्या खबर आई थी आपको वो लड़की उसी कमरे में बंद दो दिन तक रो रही थी क्या आवाज आई थी आपको एक सक्ट एक सक्ट एक सक्ट आवाज आती भी थो कैसे वो लड़की रोई ही नहीं थी वो ना तब रोई थी वो ना आज रोई है और ना ही कल रोईगी क्योंकि वो लड़की आल्या थी आपकी आल्या आपकी ना जायज वाला थी क्या याद भी है वो आल्या आपको भला कैसे होगी वो आल्या अब मर जू चुकी है खबर लगी थी कि आपकी तब्या ठीक नहीं है तो सोचा खत लिख दूँ मगर लगता है बाकी सारे खतों की तरह ये भी अपना वजूद उस दिराज में पाएगा अपना ध्यान रखेगा अबबा, खुदा हाफिस